हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मिक्स वेज पकौड़े की सब्ज़ी। इतनी टेस्टी बनी कि जो आपने पहले कभी नहीं खाई होगी और इसका टेस्ट इतना अच्छा लग रहा था। चलिए हम पकौड़े वाली सब्ज़ी को तैयार करते हैं। प्याज काट लिया है हमने, सारी चीज़ें काट ली है। प्याज को हमने लंबे लंबे पीसेस में काटा है और ये है केला, कच्चा केला है। केले को भी हमने छील के इसे गोल गोल करके काटा है। और ये रहा कच्चा आलू, इसे भी हमने गोल गोल करके काट लिया है। हरी मिर्च है, सारी चीज़ें हमने काट ली हैं, सारी चीज़ें हमने धो के काट लिया है और इसे हम एक बाउल में डालेंगे। पहले हमने आलू को डाल दिया है, फिर इसमें हमने हरी मिर्च डाल दी है और प्याज काट डाल दिया है और केला। ये हमने तीनों चारों चीज़ें एक साथ डाल दी हैं। फिर इसके बाद इसमें हम लेंगे, ये रहा बेसन, और पहले हम बेसन को इसी के अंदर हम छान लेंगे। और ये देखिए हमने बेसन को छान लिया है। इस तरह से आप पकौड़े बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी बनेंगे। और ये हमने दो बड़े चम्मच के लगभग इसमें हमने चावल का आटा ले लिया है। इससे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। और इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर, जो पकौड़े को कलर अच्छे से देता है। और इसमें हमने जीरा डाल दिया है, अजवाइन डाल दिया है क्रश करके, और बारीक कटा हुआ धनिया और स्वाद के अनुसार इसमें हमने नमक डाल दिया है। और इसमें हमने धनिया की पत्ती काट के हरी वाली डाल दी है। और इसे हम और थोड़ी सी लाल मिर्च हमने ऊपर से और डाल दिया है। और इसे हम पहले हाथों से मैश करेंगे कि जितना हमको पानी की ज़रूरत पड़ेगी तभी हम पानी बाद में लेंगे। पहले हम इसे हाथों से मैश करेंगे और फिर उसके बाद इसमें हम पानी के हल्के से छींटे मारेंगे। इसको ज़्यादा गीला नहीं करना है, बस हल्का सा ऐसा छींटा मार लिया और इसे हमने मिक्स कर लिया है। और इस तरह से देखिए हमने अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लिया है। देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। अब इसे हम एक साइड में कर देंगे। और कढ़ाई हमने गैस चूल्हे पर रख दी है, उसमें हम डालेंगे तेल। तेल गरम हो जाए एक एक करके हम पकौड़े को डालेंगे। उसमें आलू और केला, प्याज सारे मिक्स करके एक एक साथ इसी तरह से हम डाल देंगे और पकौड़े को हम फ्राई कर लेंगे। पकौड़े वाली सब्ज़ी आपको अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। और ये बहुत ही टेस्टी बना था, इसे हम एक एक करके कढ़ाई में डाल देंगे। और अब हम इसे पलट देंगे, दूसरे साइड में होने देंगे। दोनों साइड में हो जाएगा। मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। दोनों साइड में देखिए हमने सेक लिया है। अब एक एक करके इसे हम पलट लेंगे।
लेकिन आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाइएगा। वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये देखिए हमारे पकौड़े तैयार हो गए हैं। पकौड़े वाली सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए एक साइड से हो गया, दोनों साइड से। अब इसे हम साइड में लगा देंगे, एक्स्ट्रा तेल है वो निकल जाए। अब हम पकौड़े को देखिए, पकौड़ा हमारा बहुत ही टेस्टी तैयार हो गया। सब्जी वाले पकौड़े बनाने की बहुत टेस्टी बना है। निकालेंगे, सारे पकौड़े को हमने निकाल लिया है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसकी आप पकौड़े तैयार हो गए हैं। अब इसकी हम ग्रेवी की तैयारी करेंगे। अब हमने ये मिक्सर बाउल ले लिया है, उसमें हम इसमें मसाला पीसेंगे। पहले हमने एक प्याज ले लिया है, एक साथ इसमें हमने एक पूरा प्याज लेके टुकड़े टुकड़े कर लिए हैं और चार पाँच में लहसुन ले लिए, गरम मसाला ले लिया है, इलायची, लौंग, और ये हमने दो तीन लाल मिर्च ले ली है और इसे हमने थोड़ा सा धनिया एक चम्मच डाल दिया है, सूखा धनिया, और इसे हम मिक्सर बाउल में अच्छे तरीके से पीस लेंगे बारीक करके और पीस लिया है। अब हमने कढ़ाई गैस पे रख दी है, उसमें हमने दो तीन चम्मच के लगभग तेल और डाल दिया है। अब तेल गरम हो जाए, फिर उसके बाद इसमें हमने जीरा डाल दिया है और तेज़ पत्ता दो तीन डाल दिए हैं और इसमें हमने हरी मिर्च काट के बड़े बड़े में डाल दिया है, क्योंकि इसमें हमने दो तीन लाल मिर्च सब्जी में डाली हुई थी मसाले में। और ये देखिए हमने जो मसाले को पीस के रखा हुआ था वो भी हमने इस कढ़ाई में डाल दिया है। आ, मसाले को हमें अच्छे तरीके से भून लेना है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें हम पानी डाल देंगे ताकि मसाला वो जले ना, और हमने इसमें पानी डाल दिया है। मसाले देखिए हमारे अच्छी तरीके से भुन गए हैं और इसमें हमने हल्दी डाल दिया है। और तो आधा चम्मच के लगभग इसमें हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे ताकि सब्जी का कलर है वो बहुत अच्छा आए। और इसमें हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। नमक थोड़ा ही डालें क्योंकि हमने इसमें पकौड़े में भी नमक डाल रखा है। और इसे हम मिक्स कर लेंगे।
आप इस सब्ज़ी के साथ पकौड़े भी खा सकते हैं और इसकी सब्ज़ी भी बना सकती हैं। ये हमने एवरेस्ट मसाले का पाउडर डाल दिया है थोड़ा सा और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे।
Incoming voice call from Niku B.
मसाले हमारे अच्छे तरीके से भुन गए हैं
Incoming voice call from Niku.
और इसमें हमने एक चम्मच बेसन डाल दिया है। बेसन को भी अच्छे से इसके साथ मसाले के साथ ही भूनेंगे। बेसन डालने से ग्रेवी इसकी थिक होती है और इसका सब्ज़ी का टेस्ट भी अच्छा आता है। जो ग्रेवी बनेगी वो थोड़ी सी गाढ़ी गाढ़ी बनेगी। और ये हमने एक चम्मच इसमें आमचूर पाउडर डाल दिया है। इसको डालने से सब्ज़ी का टेस्ट और बढ़ जाता है। और देखिए मसाले को हमने अच्छे तरीके से भून लिया है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। जितना आपको ग्रेवी की ज़रूरत लगे आप इसमें उतना पानी डाल सकते हैं। और पानी को मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे और इसे हम ढक देंगे। और ग्रेवी जब खौलने लगे तब इसमें जो हमने पकौड़े को बना के रखा है मिक्स वेज पकौड़े, उसको हम इसके अंदर डाल देंगे। इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इसके अंदर हम पकौड़े को जो बना के रखा हुआ था हमने पकौड़े, वो पकौड़े हम इसके अंदर डाल देंगे। ये रहे पकौड़े, प्याज, केला, आलू मिक्स पकौड़े। अब इसके अंदर हम एक एक करके डाल सकते हैं। बस एक खौला आने तक इसे हम और पकाएँगे, फिर उसके बाद तुरंत गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। अब इसे हमने ढक दिया है और इसे एक मिनट हो गया है। अब इसे हम खोल के देखेंगे और देखिए पकौड़े ग्रेवी अच्छे तरीके से खौल गई है। अब इसे हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। पहले इसे हम चलाएँगे और ये ग्रेवी पतली सी दिख रही है, ठंडा होने पे ये ग्रेवी थिक हो जाएगी क्योंकि हमने इसके अंदर एक चम्मच बेसन डाला है। और ये देखिए पकौड़े बिल्कुल टूटे नहीं हैं। अब इसे हम ठंडा करके सब्जी को प्लेट में निकालेंगे। और ये देखिए हमारी पकौड़े वाली सब्जी बहुत टेस्टी बनी थी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप अपने इसे फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। वेज पकौड़े वाली सब्जी बहुत टेस्टी बनी थी। और ये देखिए हमारे पकौड़े की सब्ज़ी तैयार हो गई है। चलिए आप वेज पकौड़े वाली सब्ज़ी खाइए, फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।